हेलो दोस्तों, इंदौर में अभी तक वोटिंग की गति काफी धीमी दर्ज हुई है। कम वोटिंग की वजह से BJP में कई तरह की हलचल मची हुई है। कांग्रेस ने नोटा को चुनने का प्रचार जमकर किया है। सीएम मोहन यादव ने कहा है कि कांग्रेस नोटा के नाम पर निगेटिव राजनीति कर रही है। आपको बता दें कि सुबह 11 बजे तक इंदौर में लगभग 25 प्रतिशत ही वोटिंग हो पाई है, जिसकी वजह से BJP नेताओं की चिंताएं बढ़ी हुई हैं। इसी बीच सीएम मोहन यादव का कहना है कि नोटा कभी भी प्रत्याशी नहीं होता है, वह सिर्फ विकल्प होता है। कांग्रेस अपने उम्मीदवार को संभाल कर नहीं रख पाई तो अब BJP को दोष दे रहे हैं और नोटा के नाम पर निगेटिव राजनीति कर रहे हैं। सीएम मोहन यादव ने राहुल गाँधी को लेकर भी कई तीखे हमले किए हैं। वहीं दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi ने BJP के बड़े नेताओं जैसे सीएम मोहन यादव, कैबिनेट मंत्री कैलाश विजयवर्गीय आदि को टारगेट दिया है कि इस बार इंदौर में BJP को 10 से 12 लाख वोटों की जीत मिलनी चाहिए। कैलाश विजयवर्गीय ने एक अभियान चलाकर इंदौर में कांग्रेस प्रत्याशी अक्षय कांति बम का नामांकन वापस करा दिया था और उनको BJP में शामिल करा दिया था। इसकी वजह से इंदौर में कांग्रेस लगातार BJP पर हमलावर है और इंदौर की जनता से नोटा को चुनने के लिए जमकर प्रचार कर चुकी है। इसलिए अभी इंदौर में बहुत ही धीमी गति से वोटिंग चल रही है, जिसकी वजह से इंदौर BJP के नेताओं की धड़कनें बढ़ी हुई हैं, क्योंकि अब तो कांग्रेस चुनावी मैदान में नहीं है और सिर्फ 14 निर्दलीय प्रत्याशी ही मैदान में है। यदि BJP ऐसी हालत में भी 10 लाख से अधिक वोटों से नहीं जीतती है तो फिर BJP आलाकमान का कोप भाजन इंदौर BJP के नेताओं को भोगना पड़ सकता है। इसलिए BJP नेता लगातार लोगों से वोट करने की अपील कर रहे हैं। वैसे आपका पसंदीदा नेता कौन सा है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं।